ऑल ट्रेडर्स, कैसे हो? इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको दो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी सिखाऊँगा। एक है रिस्की थोड़ी, लेकिन उसमें कोई इंडिकेटर नहीं है, कोई मैथ, मैथ नहीं लगाना है, मतलब कुछ नहीं है, वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूँगा, जिसमें कोई एफर्ट नहीं लगाना है, लेकिन रिस्की है, थोड़ा बहुत रिस्की है। और दूसरी जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होगी वो होगी कंप्लीटली रिस्क फ्री, जिसके अंदर आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी करने हैं और इंडिकेटर भी लगाना है उसमें, और भी बहुत कुछ होगा, लेकिन वो सेफ होगा। तो अब आप देख लीजिए आपको कौन सी स्ट्रेटेजी अच्छी लग रही है। अगर आपको दोनों ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी अच्छी लग रही है तो दोनों के ऊपर आप फॉलो कर सकते हो। कोई एक आपको जम रही है तो कोई एक फॉलो करो, जो भी आपको ठीक लगे वो। लेकिन आज मैं कट टू कट बात करूँगा, कोई एक्स्ट्रा बात नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, दो स्ट्रेटेजी है इसलिए। तो स्टार्टिंग में मैं आपको सब बता देता हूँ, तो कुछ स्किप मत करना वरना समझ में नहीं आएगा। ओके, तो पहली स्ट्रेटेजी जो रिस्की है, करना क्या है आपको, देखिए पाँच मिनट की सबसे लास्ट वाली कैंडल दिन की, मतलब साढ़े ग्यारह बजे। अब आप कहोगे यार सर साढ़े ग्यारह बजे तो लेट है, लेकिन मुझे पता है आजकल आप सभी यार बारह एक बजे तक मतलब लोग जागते ही हैं, तो जागना पड़ेगा अगर पैसे कमाने हैं तो। ये ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी अगर पसंद है तो ध्यान से सुनना। ये लास्ट वाली जो कैंडल है, मतलब ये बंद होगी और ये ओपन होगी, ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पे ये ओपन होगी। तो ग्यारह उनतीस तीस के बीच में आपको प्राइस देख लेना है क्या है, मतलब एक मिनट पहले, ध्यान से सुनिएगा, जो भी प्राइस है वो प्राइस का स्ट्राइक प्राइस लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये सात हजार अट्ठावन है, तो हम सात हजार एक सौ का कॉल और पुट दोनों खरीद लेंगे, जो भी रेट होगा वो रेट से नॉर्मल में। अब आप कहोगे सर इसको तो कैरी फॉरवर्ड करना बहुत रिस्की है, तो मैं उसके ऊपर भी आ रहा हूं, इसमें कितना रिस्क है उसके ऊपर भी हम आ रहे हैं। ओके, तो क्या करना है, एक और बार रिपीट करता हूं। दिन की जो आखिरी पांच मिनट की कैंडल है, जब वो बंद होने में, मतलब मार्केट बंद होने में एक से दो मिनट बाकी हो, तब आपको प्राइस देख लेना है कि यहाँ सात हज़ार अट्ठावन है, सात हज़ार साठ चल रहा है, सात हज़ार सत्तर है, तो सात हज़ार एक सौ का कॉल और पुट ये आपको दोनों बाय कर लेने हैं। ओके, अगर फंड नहीं है तो कोई बात नहीं है, नेक्स्ट स्ट्रेटेजी है जिस, जिसमें एक लॉट अगर आपके पास एक लॉट का फंड है तो भी आप ट्रेड कर पाओगे, लेकिन ये उन लोगों के लिए है जिनके पास दो लॉट या उससे ज़्यादा का फंड है। तो एक सात हज़ार एक सौ का आपने कॉल ले लिया, एक आपने सात हज़ार एक सौ का पुट ले लिया। अब अगर दूसरे दिन मार्केट कितना भी अप डाउन हो रहा है तो आपको कोई टेंशन नहीं है, दोनों साइड है, इसलिए यहाँ पे एक ये चीज़ है, एक सिनेरियो ये हो सकता है कि दोनों सस्ते हो जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, बहुत बहुत कम टाइम होगा ऐसा कि भाई दोनों जो है वो घिस जाए, दोनों सस्ते हो जाएं। तो अब करना क्या, ये हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जैसे ही आपने ये ले लिया तो सुबह क्या होगा, गैप डाउन ओपन होगा या गैप अप ओपन होगा या फ्लैट ओपन होगा। तो ऐसी कंडीशन में डेली आपको स्टार्टिंग के पाँच से सात मिनट के अंदर ये जो दोनों हैं, इन दोनों के बीच में आपको दस से बारह पॉइंट का डिफरेंस मिलेगा, मतलब दस बारह पॉइंट का आपको प्रॉफिट होगा। मैंने अभी रिसेंटली चेक किया है, पिछले दिनों में भी मैं गया, अभी भी तो मैंने चेक किया तो दस पॉइंट से लेके बीस पॉइंट के बीच का जो गैप है वो हम हमें मिल सकता है। तो देखिए आप अगर दो ले रहे हो तो मेरे हिसाब से कुछ सिक्सटी टू सेवेंटी थाउजेंड का आपका इन्वेस्टमेंट होगा। और दूसरे दिन आपको सुबह जैसे ही पहला कैंडल बंद होने पे हो तो निकल जाना है, पाँच से दस मिनट के बीच में ही आपको निकल जाना है, उससे पहले आपको गैप मिल जाएगा। मतलब आपकी जो ऑर्डर बुक होगी वहां पे आपको हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये प्लस माइनस सॉरी प्लस दिखता रहेगा, माइनस के चांसेस बहुत कम है। अगर नहीं दिख रहा है, सौ दो सौ डेढ़ सौ जो भी दिख रहा है, निकल जाओ, उसको फिर आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं करना है। दिन की पहली कैंडल और दूसरी कैंडल के बीच में निकल जाना है, उससे पहले आपको जो मिलना होगा वो मिल जाएगा। और इसमें थोड़ा क्विक भी रहना पड़ेगा, ऑर्डर बुक के ऊपर आ, आ जाइए, जैसे ही वहां पे आपको दिख रहा है तुरंत एग्जिट करो, क्योंकि ये मार्केट रेट से एग्जिट नहीं होते हैं, आपको पता है उसको एग्जिट कैसे करना है। जो रेट चल रहा है उससे महंगा सस्ता करना पड़ता है, वो चीज़ आपको पता है ना। तो ये आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, मार्केट रेट से कैसे इसको एग्जिट करना है। वो करने नहीं देगा, वहां पे आप मार्केट सिलेक्ट करोगे तो वो करने नहीं देगा। लेकिन आपको क्या करना है, मान लीजिए अभी मुझे यहाँ पे इसको मार्केट रेट से मुझे खरीदना है, तो ये सेवन वन नाइन सिक्स चल रहा है, तो मार्केट ऑर्डर डालूंगा तो वो क्या कहता है कि ऑप्शन कि ये बंद है, ये आप नहीं कर सकते हो। तो आप क्या करो, ये देखिए सात हज़ार दो सौ चल रहा है, अभी देखिए सेवन वन नाइन एट चल रहा है ना, तो सात हज़ार दो सौ डाल दो। मतलब जो रेट चल रहा है उससे महंगा डालोगे तो आपका मार्केट रेट से बाय हो जाएगा। और जो रेट लेफ्ट साइड में चल रहा है, मार्केट डेप्थ में चेक करिए, उसे सस्ता डालोगे तो सेल हो जाएगा मार्केट से, है ना। जो कोटेशन चल रहा है उससे नीचे ऊपर डाल दो, हो जाएगा वो। बाकी डिटेल में आपको वो वीडियो चाहिए तो मैं आपको अब बता दूंगा, है ना। ओके, तो ये स्ट्रेटजी आपको समझ में आ गई, सिंपल, कोई मतलब इसमें ज़्यादा वो नहीं है। जब मार्केट क्लोज होने वाला हो, एक मिनट का टाइम बाकी हो, तब वो जो भी प्राइस चल रहा है वो प्राइस का कॉल और पुट ले लो। और सुबह पाँच से दस मिनट के बीच में जैसे ही आपको बारह सौ पंद्रह सौ का प्रॉफिट दिखे, हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ अठारह सौ, निकल जाओ। कोई यहाँ पे आपको परेशानी वाली बात नहीं होगी। तो इसके मैं आपको एग्जाम्पल भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों अभी रिसेंटली हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि कल का, ठीक है।
ये पाँच अक्टूबर का है, यहाँ पे देखिए इसका जब क्लोजिंग हो रहा था तो प्राइस सात हज़ार दो सौ के आसपास, सात हज़ार दो सौ के नज़दीक था, तो हम सात हज़ार दो सौ का ही लेंगे। आप चाहो तो सात हज़ार एक सौ का ले सकते हो, लेकिन ये बहुत नज़दीक है सात हज़ार दो सौ के, तो हम वो लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसका क्या प्राइस था जब क्लोज हो रहा था तब, देखिए क्लोजिंग प्राइस 256 है। तो हम ये मान के चलते हैं कि एक रुपया हमें महंगा मिला होगा, ओके, लेकिन ऐसा होगा नहीं, लेकिन हम ये मान लेते हैं। तो ये 257 पे हमें मिला होगा, ऐसा मान के चलते हैं, ओके। और ये हमें मिला होगा क्लोजिंग प्राइस 287 और इसका हाईएस्ट है 290। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं ये 288 पे मिला होगा, दो रुपये का हम यहाँ पे लॉस खा रहे हैं, ओके। इसका प्राइस अगर देखें 257, 257 पे हमने बाय किया, एक बाय किया 288 पे, तो दोनों का जो टोटल है वो 545 हुआ, ओके। अब हम पाँच दस मिनट के अंदर देखते हैं दोनों के बीच का गैप क्या हुआ था, ओके। एक्सेल ओपन कर लेते हैं यहाँ पे, ये हमने 545 पे हमारा टोटल हुआ था। अब हम जो भी डालेंगे वो माइनस में डालेंगे। चलिए इसको हटा देते हैं और यहाँ पे चलते हैं। तो सुबह जब ये ओपन हुआ 256 से लेके 268.30 पे गया और यहाँ पे भी 265 का इसने हाई बनाया। तो जब ये 267, 268 चल रहा था, मान लेते हैं हमने 268 पे ये हमारा चला गया, 267 मान लेते हैं। चलिए यहाँ पे माइनस, सॉरी, यहाँ पे 267 पे हमारा ये गया, ओके कॉल, और ये हमारा गया 295 पे, ये 295, ओके। तो इसका जो टोटल है वो हुआ 562। एक और बार मैं आपको दिखा देता हूं अगर समझ में ना आया हो तो। हमें 5 से 10 मिनट के बीच में निकलना है, मतलब ये पहली कैंडल से दूसरी कैंडल, तो इसका हाई क्या है 295। तो 5 मिनट तो हम वेट करेंगे जब ये क्लोज होने वाला होगा, हाई के नजदीकी होगा, क्योंकि ओपन होते ही ऊपर की साइड चला गया है, ओके। तो जब ये क्लोज हो रहा था तब इसका प्राइस था 294 के आसपास और इसका जो प्राइस है वो था 265 के आसपास, ओके। लेकिन हाई गया था 268 तक और इसका हाई गया था 295.40 तक। तो हमने यहाँ से एक रुपया घटा दिया, दो रुपया हमने यहाँ से घटा दिए, फिर भी इसका टोटल 562 बन रहा है, ओके, और इसका 545 बन रहा है। समझा? एक और बार समझाता हूँ। देखिए ये क्लोज के नज़दीक जब था 7200 का, तो कितना रेट था 256, दिख रहा है यहाँ पे, देखना ये देखो यहाँ पे, तो जैसे ही मैं लेके आया 256, तो यहाँ पे देखिए ये 256, और पुट के अंदर चलते हैं, ये क्लोजिंग के टाइम इस, इसका रेट था 287, तो हमने 288 कर दिया, ऐसे कर दिया। देखिए कितना हुआ 544, हम यहाँ पे 257 कर देते हैं, ठीक है। 545 हुआ, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे माइनस फाइव फोर्टी फाइव, और ये है 562 ओके, तो 17 पॉइंट यहाँ पे हमें मिले। वैसे हमने 3 पॉइंट तो वैसे ही ज़्यादा कर लिया है, अदरवाइज 20 पॉइंट होते हैं, लेकिन हम 17 मान लेते हैं। इसमें से भी 2 रुपये लगते हैं ब्रोकरेज के, ज़्यादा नहीं, 200 रुपये वो निकाल दिए, फिर भी 1500 रुपये हमारे नेट बचे यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक दिन ही हुआ है, ये रेगुलरली आपको मिलता रहेगा, है ना। पीछे अगर चलना है तो पीछे भी चेक कर लेते हैं। ओके, अभी ये तो क्या है कि आधा दिन था, उस दिन भी मिले हमें, लेकिन उससे पहले चलते हैं। देखिए यहाँ पे ये क्या है, फोर्थ अक्टूबर। ओके, इसका क्लोजिंग प्राइस 7064 है और हाई है 706 बाई, तो ये इन दोनों के बीच में ही रहा होगा, जैसी बात है। तो ये 7100 के ज़्यादा नज़दीक है, तो 7100 भी लगा सकते हो, सात हज़ार सात सौ, सात हज़ार भी लगा सकते हो। ओके, तो 7100 हम ओपन करते हैं। चलिए यहाँ पे क्रूड 7100, ये राइट, ये राइट, डन। फोर्थ अक्टूबर को दोनों का प्राइस हम देख लेते हैं, इसको निकाल देते हैं। ओके, यहाँ पे ओपन, देखिए आगे भी बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं, ठीक है। <laughs> Done done done. Okay, fourth October पे इसका जो क्लोजिंग टाइम पे जो प्राइस था वो था 270 260। देख रहे हो आप अभी इनका जो प्राइसेस हैं वो 300 350 के बीच में ही है, 250 से लेके साढ़े टू फिफ्टी से 350 के बीच में, तो ज़्यादा मार्जिन भी यहाँ पे नहीं लग रहा है। ओके, 270 260 हम क्या, हम क्या करते हैं यहाँ पे 273 मान लेते हैं इसको कि ये हमें 273 पे मिला और फोर्थ अक्टूबर पे अपने को 7100 का पुट मिला, तीन सौ तेरह है तो हम 314 मान लेते हैं। ओके, 314 और दो सौ तिहत्तर, थ्री वन फोर, दो सौ तिहत्तर। ओके, अगर लॉस भी हो रहा है तो वो कितना हो रहा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए 587 हो गया टोटल इसका। अच्छा, अब नेक्स्ट डे क्या रहा वो देखते हैं। ये देखिए ये ओपन हुआ और इन दोनों के बीच का अगर हम बात करें जब क्लोज हो रहा था ये 259। ओके, इसका हाई है 2754। ये ओपन होने के बाद ये थोड़ा ही ऊपर गया है, उसके बाद ये नीचे ही गिरा है। तो हम ये मान के चलते हैं कि हमें टाइम नहीं मिला होगा निकलने का इसमें से, लेकिन इसका प्राइस देख लेते हैं हम, ठीक है। इन दोनों के बीच का प्राइस, इसका हाईएस्ट प्राइस है 338, ओके 338, और इसका हाई प्राइस है 275। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, छोटी टाइम फ्रेम में जाना पड़ेगा कि जब 5 मिनट होने वाले थे तब उसका रेट क्या था। तो 5 अक्टूबर को देखते हैं। अभी इसको हम क्या करते हैं, 2 मिनट में चले जाते हैं। ओके, और ये देखिए ना, देखा यहाँ पे आपने, क्योंकि ये चार अक्टूबर को हमने लिया था तो पाँच को पाँच का ही देखेंगे। ये देखो, तो ये पहली दो मिनट है यहाँ पे, ये ये क्या था, ये आधा दिन था इस दिन, लेकिन फिर भी हम इसको काउंट कर रहे हैं। और ये दूसरी दो मिनट है, मतलब दो पे बंद होगा और ये चार पे बंद हो जाएगा, और ये चार पे बंद होगा और चार पे खुलेगा और छह पे बंद हो जाएगा। मेरा ध्यान क्या है कि तीन चार जगह पे रहता है, तो थोड़ा कभी कभार पाँच दस परसेंट मिस्टेक रहेगा बोलने में, उसके लिए सॉरी। तो ये देखिए, ये पहले, ये पहला कैंडल ओपन हुआ यहाँ पे और सीधा गिर गया, ये दूसरा ओपन हुआ सीधा गिर गया, और ये तीसरा, मतलब इन बिटवीन हमें रेट मिला होगा। ये अगर हम बात करें यहाँ से ओपन होने के बाद ये थोड़ा ही नीचे, उसके बाद ऊपर ही गया है, तो ये 265 हम मान लेते हैं कि 265 हमें मिला होगा ये। और पुट की अगर हम बात करें तो जब ये क्लोज हुआ तब ये ये रेट रेंज में था यहाँ पे, ठीक है, और ये यहाँ पे गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बीच का प्राइस निकाल लेंगे 334, 335, ओके, तो 335 और 265, देखिए 600 हुआ यहाँ पे, इसका टोटल क्या था, तो 13 पॉइंट यहाँ पे, दो पॉइंट ब्रोकरेज के निकाल दो, एक पॉइंट और निकाल दो, हजार पॉइंट फिर भी मिले। मान लेते हैं आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया प्राइसिंग में, फिर भी 500 से 700 रुपये मिले होंगे। तो अब कुछ लोग क्या कहेंगे, सिर्फ हजार रुपये से क्या होगा, सिर्फ 500 से क्या होगा। अरे कमा के दिखाओ ना आप फिर मार्केट में से उतना भी। अभी मुझे एक भाई ने कमेंट किया था कि हजार रुपये के लिए इतनी मगजमारी, तो भाई करो आप डेली अगर हजार काउंट कर रहे हो ऑन एन एवरेज, तो 20 दिन होते हैं मार्केट में, दो दिन चलो और निकालो 18 दिन, अठारह हजार रुपये, उतनी आपकी सैलरी भी नहीं होगी। मैं सबको नहीं कह रहा हूं, लेकिन जो मुझे बोल रहे थे ना कि हजार से क्या होगा, तो हजार से बहुत कुछ होता है भाई। तो ऐसी सोच मत रखो। 10-20% नेगेटिव लोग होते हैं, मैं उनको इग्नोर ही करता हूं, लेकिन ये सब मैं जो आप पॉजिटिव लोग हो 80%, उनके लिए मैं ये बनाता हूं। तो आप थोड़ा सोचो, कोई भी मैं स्ट्रेटजी आपको सिखा रहा हूं, बता रहा हूं, तो उसको ब्लाइंडली फॉलो मत करो, उसको आप अपने हिसाब से बैक टेस्ट करो, देखो कि ये मुझे जमेगा या नहीं, मुझे मतलब समझ आएगा, मैं इसके ऊपर काम कर पाऊंगा कि नहीं, फिर करो। ये मैंने ऑब्जर्व किया, मुझे लगा कि इस पर मिलेगा, हो सकता है दो महीने तीन महीने के बाद कुछ सिचुएशन अलग हो, तो रेगुलरली मॉनिटर करते रहो स्ट्रेटेजी को, है ना। तो ये स्ट्रेटेजी तो आपको समझ आ गई, अब इसके ज़्यादा एग्जांपल देने का कोई मतलब नहीं है, आपको समझ में आ गया है क्या करना है, कब करना है। ओके, इसके साथ साथ पिवट बॉक्स का अब नेक्स्ट वर्जन मैं लेके आया हूँ। पिवट बॉक्स आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो लिंक चेक कर लीजिएगा आप, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या फिर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पे लिंक सेंड कर दूंगा। थोड़ा टाइम लगेगा, अभी इन दिनों क्या है कि मैं आ, और भी मेरे एक दो प्रोजेक्ट हैं उन पे मैं काम कर रहा हूँ, तो उस पर बिजी रहता हूँ, थोड़ा पर्सनल भी काम रहते हैं और बहुत सारे क्लाइंट्स होते हैं जो मैसेजेस करते रहते हैं। और दूसरा, आप सभी जानते हो कि भाई अभी हेल्थ का काफ़ी इशू था प्रीवियस मंथ में, सितंबर में पूरा महीना मैंने हॉस्पिटल में ही निकाला है। ऐसा नहीं था कि मैं सिर्फ मैं ही बीमार था, फैमिली मेम्बर भी पता नहीं अचानक से बीमार हो गए। तो खैर लाइफ है, चलता रहता है, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, cut to cut, okay, study में जाना है, आपको पिवट पॉइंट लगा देना है स्टैंडर्ड, ठीक है। अब मैंने फिबोनाची निकाल दिया है क्योंकि कंफ्यूज कर रहा था लोगों को, इसलिए आप चाहो तो फिबोनाची लगा सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड उतना नहीं करूंगा, ठीक है। वो कंफ्यूज करेगा फिर दोनों को आप देखोगे और कंफ्यूज हो जाओगे आप, उससे अच्छा है साइकोलॉजिकल लाइन में डाल दूंगा, ओके। तो इसके ऊपर क्लिक करना है। अब देखिए दस बजे के बाद आपको आना है, है ना। ये देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ नौ नौ पचास है ये, ठीक है, तो ये रहा यहाँ से इसके बाद। तो ये क्या है कि एक घंटे आपको ये लाइनें भी मिल जाएंगी और थोड़ा बहुत मार्केट भी एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, लाइन ले लेना है। ये पिवट है, उससे क्या करना है, पच्चीस पॉइंट नीचे लाइन ड्रॉ कर देना है, बीस पच्चीस पॉइंट ज़्यादा नहीं। तो ये तीस है यहाँ पे, तो मैं क्या करूँगा, ये पाँच पे करूँगा, ये देखिए एग्जैक्ट, मतलब वो नहीं कि ऐसा नहीं कि <laughs> एग्जैक्ट ही होना चाहिए सब कुछ, लेकिन हाँ बीस पच्चीस पॉइंट के बीच में बाईस तेईस कुछ भी। अब ऊपर नहीं करना है, पहले हम इसके ऊपर भी करते थे, लेकिन वो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। हाँ, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, थोड़ा महंगा खरीदना चाहते हो, जाहिर सी बात है इससे पच्चीस पॉइंट ऊपर अगर हम ले रहे हैं तो वो महंगा ही हुआ। तो अगर वो रिस्क लेना चाहते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एसएल आपका बड़ा होगा, अगर दो लॉट तीन लॉट चार लॉट का मार्जिन है तो आप कर सकते हो। लेकिन अभी ये जो स्ट्रेटेजी है कंप्लीटली एक लॉट वालों के लिए। उसके बाद ये लाइन देखिए काफी नजदीक है, इन दोनों के बीच में पिवट, मतलब जो दो लाइन है उन दोनों के बीच का जो गैप है वो सौ पॉइंट का एटलीस्ट होना चाहिए, है ना, नाइन्टी हंड्रेड नब्बे से सौ। अब मैं सौ बोलूंगा ना तो फिर पच नाइन्टी फाइव का होगा ना, फिर भी वो मतलब ट्रेड नहीं लेंगे। तो अपने को ऐसा नहीं करना है, ओके। चला लेना है, पांच दस पॉइंट ऊपर नीचे चलता है, फ्यूचर है ये, अपने को तो ऑप्शन में करना है। तो ये पिवट का जो रेट है वो है सेवन वन टू एट और इसका है देखिए सेवन जीरो थ्री सिक्स। तो हाँ ये नाइन्टी पॉइंट का गैप है, चलेगा अपने को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे नीचे अपने को बीस पॉइंट जाने देना है, थर्टी ये सिक्स है तो ट्वेंटी सिक्स वन सिक्स और ये वन थ्री चलेगा, ओके। और इसके नीचे भी लगा देना है, देखिए इतना और इसके ऊपर लगाना है, जो ऊपर वाली लाइन है उनको क्या करना है, ऊपर लगाना है, है ना। इन दोनों के बीच में भी गैप है सौ पॉइंट जैसा, तो लगा दो बस। और जो रेजिस्टेंस थ्री है उसको अभी रहने दो, उसके पास तो मार्केट कभी कभार ही जाता है, लेकिन अगर जा भी रहा है तो आप क्या करो, इस तरीके से कर सकते हो। ये देखो रख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है अपने को, इसके ऊपर भी अपन रख देते हैं। ओके, तो इस तरीके से लाइनें ड्रॉ करनी है। बहुत से ट्रेडर मुझे ये कहे सर लाइन ड्रॉ करना सिखा दो, तो हम सिखा दिया आपको, ऐसे लाइनें ड्रॉ करनी है। दस बजे आना है, जो भी लाइनें हैं नीचे की लाइनें हैं उनको उनसे नीचे लाइनें ड्रॉ कर देनी है बीस पच्चीस पॉइंट, ऊपर की जो लाइन है उनसे ऊपर बीस पच्चीस पॉइंट लाइनें ड्रॉ कर देनी है। अभी ये जो जोन है ये अपना सेल जोन है, इसके बीच में आएगा तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। ऊपर वाले जितने भी गैप हैं वो अपने सेल के हैं और नीचे वाले जितने भी अपने गैप हैं वो बाय के गैप हैं। अच्छा, अब अगर मार्केट कोई गैप को ब्रेक कर रहा है, मतलब इसके नीचे आ रहा है, अपना एसएल हिट कर रहा है, मैं बताऊंगा आपको एसएल क्या रखना है, वेट करिए। तो हम क्या करेंगे, फिर घूम जाएंगे, मतलब अब हमारे लिए ये सेल का हो जाएगा, है ना। बताता हूं मैं आपको, डरिए मत, अभी लाइव मार्केट के साथ भी बताऊंगा और प्रीवियस मार्केट के भी एग्जांपल लेके आपको मैं बताऊंगा। ये देखिए ऑलमोस्ट सेम ही है ना, ये बाय जोन था अच्छा खासा, तो इसके बीच में ही मार्केट आगे ऊपर की तरफ भाग गया। अच्छा, तो अभी इसको हम एक, एक एग्जांपल के तौर पे ले लेते हैं, लाइव में तो जब आएगा तब आएगा। देखिए ये जैसे ही ये जोन में आए आपके ये, तो आपको क्या करना है, बाय करना है, ठीक है। ये जोन में कहीं पे भी कर सकते हो, ये बीस पॉइंट पे चलेगा, ऐसा वो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। और जो भी उस टाइम पे रेट चल रहा हो फ्यूचर का, ठीक है, वही रेट का आप कॉल या पुट ले सकते हो। तो यहां पे हम क्या करेंगे, कॉल लेंगे, ओके, क्योंकि हमें बाय करना है। सिंपल, ये जोन में जैसे ही है, और अगर ऊपर के जोन में आ रहा है तो वहां पे जो भी रेट चल रहा है वो रेट का हम पुट ले लेंगे, सिंपल। और अगर इससे ये जो लाइन है नीचे वाली, इससे भी 25 पॉइंट नीचे आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, वो पोजीशन को एग्जिट कर देंगे। जो भी रेट चल रहा हो वहां पे एग्जिट कर देना है। समझ आ गया? एक और एग्जांपल देता हूं। अभी मार्केट यहाँ पे चल रहा है, मान लीजिए यहाँ से ये उछल के ये रेंज में आया, ये अपना जो ये खांचा है, तो ये हम यहाँ से क्या करेंगे, सेल करेंगे इसको, और इससे 25 पॉइंट ऊपर हम क्या करेंगे, एसएल लगाएंगे। अगर वो हिट हो रहा है तो हम निकल जाएंगे। अच्छा, अब आपका ये सवाल होगा कि सर हम फ्यूचर में तो करते नहीं है, ऑप्शन में करते हैं, तो ऑप्शन में एसएल क्या लगाना है, क्योंकि अगर ये अचानक से 100-200 पॉइंट ऊपर चला गया तो हमारा तो भारी लॉस हो जाएगा। तो चिंता मत करिए, आपको क्या करना है, 23 पॉइंट का, 23 पॉइंट का एसएल लगा देना है, जैसे ही पोजीशन ले रहे हो वैसे। अब मान लीजिए मार्केट ये जोन में आया, आपका सेल हो गया। अब मार्केट यहां से 25-30 पॉइंट गिर रहा है, तो आप क्या करोगे, आपका जो एसएल है वो 23 में से 20 का कर दोगे, 18 का कर दोगे, 15 का। जैसे जैसे आपके फेवर में आ रहा है वैसे वैसे आप एसएल को ट्रेल करते जाओ, ताकि अगर बड़ा मूव आए आपके ऑपोजिट साइड में तो आप बच जाओ। समझ गए? और इन बिटवीन अब देखिए ये तो समझ में आ गया, सेल कब करना है, बाय कब करना है, टारगेट एसएल क्या है, समझ आ गया। एक और बार रिपीट कर देता हूँ, नीचे वाले जो भी आपने लाइनें बनाई है, ठीक है, ये हमारा बाय जोन है, ये हमारा सेल जोन है। जैसे ये जोन में क्रूड ऑयल का प्राइस आ रहा है वैसे आपको उस टाइम पे जो भी रेट चल रहे हैं वो रेट वाला आपको कॉल या पुट ले लेना है। 23 का फर्स्ट टाइम एसएल रख देना है। अब बात करते हैं टारगेट की। टारगेट मैं आपको कहूँगा कि कंप्लीटली ओपन है, यहाँ पे कुछ फिक्स टारगेट है ही नहीं। देखिए कितने अपडेट आए हैं स्ट्रेटेजी के अंदर। इससे फायदा क्या होगा कि पहले जो लिमिटेड प्रॉफिट मिलता था अब वो प्रॉफिट लिमिटेड नहीं रहेगा, वो मैक्सिमाइज हो गया है, बढ़ गया है। ओके, आप चाहते हो कि भाई मुझे 20 पॉइंट लेने हैं, निकल जाओ। आप चाहते हो मुझे 40 लेने हैं, एसएल को ट्रेल करते जाओ। मान लीजिए अभी आपको थर्टी, थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है और आप 40 पॉइंट के लिए रुके हो, तो उस टाइम पे आपको जो एसएल होगा ना वो 15 पॉइंट प्रॉफिट का होगा, प्रॉफिट एसएल पे कन्वर्ट हो जाएगा वो। तो वैसे में अगर मार्केट उल्टा भी जा रहा है तो आपको तो मिलना ही है, और फेवर में आ, आ रहा है तो रुको, बैठे रहो, ओपन रखो टारगेट को, एसएल को फिक्स रखो। पहली ही बार जब ट्रेड ले रहे हो तब हम 23 क्यों रख रहे हैं, क्योंकि अगर उल्टा आ जाए तो अपने को उतना ही लॉस हो। समझ आ गया? डन। अभी इसमें और कोई मतलब बाक, और कुछ बाकी नहीं रह जाता है। एंट्री आ गया, बाय मतलब कब करना है, सेल कब करना है, टारगेट कितना रखना है, स्टॉप लॉस क्या करना है, लाइनें कैसे ड्रॉ करनी है, सब बता दिया है। अब मुझे ये वीडियो पे 200 लाइक चाहिए, जल्दी से कर दीजिए और मुझे व्हाट्सअप करिए अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो। Thank you.